क्या BJP में एक बड़ी जिम्मेदारी को संभालने जा रहे हैं शशि थरूर? एके एंटनी के बाद शशि थरूर का बयान सामने आने के बाद कांग्रेस पार्टी में भूचाल मच गया है। शशि थरूर ने सीधे सीधे तौर पर कांग्रेस पार्टी पर कई आरोप लगाए। कांग्रेस पार्टी पर आरोप लगाते हुए शशि थरूर ने कहा कि वाकई गांधी परिवार में परिवारवाद हो रहा है और कांग्रेस पार्टी छोड़कर जाने वाले नेताओं ने पार्टी का साथ ऐसे नहीं छोड़ा, पार्टी का साथ उन्होंने छोड़ा जिसकी वजह यह थी कि उन्हें कांग्रेस में जिम्मेदारियां नहीं दी जा रही थी, उन्हें कांग्रेस पार्टी में बड़ा रोल नहीं दिया जा रहा था। तो मौजूदा समय के अंदर कांग्रेस पार्टी में जिस बड़े बदलाव को हम देख रहे हैं या जिस तरीके से हमने देखा कि कांग्रेस पार्टी के अंदर एक बदलता हुआ स्वरूप नजर आ रहा है, तो ए, एंट, ए के एंटनी के बाद क्या शशि थरूर ने ये आ, संकेत दे दिया कि अगर कांग्रेस पार्टी उन्हें बड़ी जिम्मेदारी नहीं देगी तो वो BJP की तरफ रुख करेंगे। हालांकि अपने दर्शकों को बता दें, ए के एंटनी के बाद गुलाम नबी आज़ाद और शशि थरूर ऐसे दो चेहरे जो BJP में जाने की पूरी तैयारी कर रहे हैं और इसका सबूत दिखना शुरू हो गया है क्योंकि इन्होंने कांग्रेस के खिलाफ बोलना शुरू कर दिया। हालांकि आज़ाद बहुत पहले कांग्रेस से अलग हो चुके हैं, लेकिन गांधी परिवार पर जिस तरीके से निशाना साध रहे और फिलहाल शशि थरूर तो कांग्रेस में कांग्रेस में रहकर सोनिया और परिवारवाद पर निशाना साध रहे, ये बताता है कि अब ये चाहते हैं शशि थरूर कि कांग्रेस का साथ छोड़कर BJP के साथ एक नया रास्ता अपनाया जाए। तो अगर BJP में जाते हैं शशि थरूर तो किस बड़ी जिम्मेदारी को संभालेंगे और चुनाव से पहले BJP क्या बड़ा पद दे देगी शशि थरूर को? क्योंकि ज्योतिरादित्य सिंधिया ऐसे ही नेता थे जो कांग्रेस से BJP में गए और बड़ी जिम्मेदारी मिल गई। तो क्या अब गुलाम नबी आज़ाद और शशि थरूर जैसे नेताओं को भी BJP में बड़ा पद मिलने वाला है? हालांकि शशि थरूर ने कांग्रेस के खिलाफ चुन, चुनाव से पहले बिगुल फूंक दिया है, जो चिंगारी बुझ गई थी उसको हवा दे दी है, वो आग बन गई है, वो ज्वाला बन गई है। और थरूर का कहना है कि अब नहीं रुकेंगे। थरूर चाह रहे थे कांग्रेस पार्टी का अध्यक्ष बनना, अध्यक्ष भी नहीं बन पाए और तो और पार्टी में कोई बड़ा स्थान भी नहीं मिल पाया, तो उन्हें अब BJP की तरफ ऑप्शन दिखता नजर आ रहा है। ऐसे में अगर BJP की तरफ जाते हैं तो ये चुनाव से पहले कांग्रेस के लिए बड़ा झटका रहेगा। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।